Hello friends, welcome to rpscgyan. इस वीडियो में हम लोग मॉडल पेपर करेंगे biology का और rpsc 1stgrade and lab assistant. इससे पहले के वीडियो में भी जो है हमने क्वेश्चंस किए हैं बहुत सारे, तो आप वो जो है देख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में उनका लिंक दे रखा है। चलिए क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। सो फर्स्ट क्वेश्चन है, इनहिबिन के बारे में सही कथन पहचानिए। तो इनहिबिन जो है वो क्या करता है, एफएसएच का जो स्रावण है उसको संदमित करता है, यानी inhibits the secretion of FSH. और ये प्रोड्यूस होता है by the granulose cells in ovary. Ovary की जो है ग्रेन्युलोज सेल से ये प्रोड्यूस होता है अंडाशय की कणिकीय कोशिकाओं के द्वारा। तो पहला जो है ये वृषणों की, ये गलत हो गया। एफएसएच के, तो ये सिर्फ एफएसएच को करता है, एलएच और प्रो, प्रोलैक्टिन को नहीं करता। ये अंडाशय की कणिकीय कोशिकाओं द्वारा उत्पन्न होता है और एफएच के स्रावण को संदमित करता है, यानी इनहिबिन जो है वो इनहिबिट करता है secretion of FSH and it is produced by the granulose cells in ovary. Next है, धूम्रपान करने के कारण प्रधानतः उत्पन्न होने वाली दीर्घकालीन श्वसन विकार का नाम बताइए। यानी जो chronic respiratory disorder caused by, mainly by cigarette smoking, तो इससे जो है वो होता है एम्फिसीमा या वातस्फीति। एम्फिसीमा जो है रोग होता है इसमें, इसमें जो फेफड़े हैं उनका, अ, जो ब्रोंक्यूल्स हैं वो डैमेज हो जाते हैं इनमें, तो ये जो है रोग होता है धूम्रपान की अधिकता के कारण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा हीमोफीलिया का सबसे अधिक उपयुक्त वर्णन प्रस्तुत करता है? Which of the following most appropriately describe haemophilia. हम सब जानते हैं कि हीमोफीलिया जो है वो जीन रिलेटेड है, यानी, अ, जो है सेक्स रिलेटेड डिजीज़ है और ये हमेशा एक्स क्रोमोसोम पे प्रेजेंट होती है, इसलिए फीमेल्स जो हैं वो इसकी क्या होती हैं, कैरियर होती हैं, और मेल जो है उनमें ये, अ, हीमोफीलिया होता है, क्योंकि ये रिसेसिव होता है इन, अ, फीमेल्स, और अगर उनमें हीमोफीलिया हो तो they show, uh, they exhibit early death. So इसके लिए क्या है कि एक्स सहलग्न अप्रभावी जीन विकार है ये।
X linked recessive gene disorder है और एक्स जो है मेन मैन में जो है एक ही होता है, इसलिए ये उनमें शो होती है, और फीमेल में जो है दो एक्स होते हैं तो ये जो है उनमें रिसेसिव रहता है, शो नहीं होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सही कथन चुनिए। हमें यहाँ पे करेक्ट जो है स्टेटमेंट चुनना है। द लीव्स ऑफ जिम्नोस्पर्म, अनावृत बीजी पादपों की पत्तियाँ जलवायु की चरमता के लिए अनुकूलित नहीं होती हैं। तो एक्सट्रीम क्लाइमेट्स के लिए जो है ये अडेप्टेड रहती हैं, वेल अडेप्टेड रहती हैं, क्योंकि जो है ज़ीरो फिटिक कंडीशन में भी पाए जाते हैं ये, और डिफरेंट डिफरेंट जो है कंडीशंस में ये पाए जाते हैं। अनावृत बीजी समबीजाणुक और विषम बीजाणुक दोनों प्रकार के होते हैं। Gymnosperms are both homosporous and heterosporous, तो ये भी जो है गलत स्टेटमेंट है। साल्विनिया, जिंगो, पाइनस ये सभी अनावृत बीजी हैं, तो ये भी जो है करेक्ट स्टेटमेंट नहीं है। नेक्स्ट है, सिकोया सबसे लंबे वृक्षों में से एक है, तो ये एकदम करेक्ट है स्टेटमेंट है। जिम्नोस्पर्म में जो सिकोया है वो जो है टॉलेस्ट ट्री है, one of the tallest tree है ये। लेक प्राचालिक की अभिव्यक्ति के लिए निम्नलिखित में से कौन एक प्रेरक के रूप में कार्य करने के लिए आवश्यक होता है? यानी which of the following is required as inducer for the expression of lac operon. Lac operon के लिए जो है इंड्यूसर के रूप में जो है कौन काम करेगा? तो लैक्टोज जो है वो एक प्रेरक के रूप में आवश्यक होता है, लैक्टोज। लैक ऑपरॉन जो है वो एक्टिव होता है after inducing lactose, but galactose और ग्लूकोज जो है वो ये काम नहीं कर सकते हैं। गैलेक्टोज एंड ग्लूकोज जो है ये काम नहीं कर सकते, बट लैक्टोज के इंड्यूशन से जो है वो एक्टिव होता है लैक ऑपरॉन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक लंबे तद्रूप प्रजनन उद्यान मटर पादप को एक बौने तद्रूप प्रजनन उद्यान मटर पादप से संकरित किया गया है। जब एफ वन पादपों को स्वपरागित किया गया तो जीन प्रारूप का परिणाम किस अनुपात में था? यानी एक जो है true tall true breeding garden pea जो है उसको क्रॉस किया है with dwarf true breeding garden pea plant, and जब एफ वन प्लांट्स है they were selfed, the resulting genotype in the ratio of, तो जीनोटाइप जो है वो किस रेशियो में आएंगे? सो, जो ट्रू टॉल प्लांट है कैपिटल टी से एंड the true जो प्योर ड्वार्फ है स्मॉल टी से, सो, इनकी जो एफ वन आ जाएगी, एफ वन जनरेशन वो आ जाएगी T and T. So F two generation, जब इसी को हमने सेल्फ करवाया है तो एफ टू जनरेशन में क्या हो जाएगा, सो ये जो रेशियो है, दो तो जो है हेट्रोजाइगसली टॉल हैं, एक प्योर टॉल है और एक प्योर ड्वार्फ है। One is to two is to one का जो है इसमें रेशियो आ जाएगा। So one is to two is to one का रेशियो जो है लंबे समयुग्मी टॉल हेट्रोजाइगस एंड लंबे विषम युग्मजी और टॉल होमोजाइगस एंड ड्वार्फ बोने, तो इसका जो है रेशियो आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तंबाकू के पौधे में का कौन सा भाग मिलो मिलोइडोगाइन इनकोनिटा द्वारा संक्रमित होता है? यानी which part of tobacco plant is infected by Meloidogyne incognita. तो इसकी रूट रहती है, इसको ये संक्रमित करता है जड़ को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कायिक की कोशिकाओं में समसूत्र के दौरान निम्नलिखित में से कौन सा लक्षण नहीं पाया जाता है? Which of the following is not a characteristic feature during mitosis in somatic cells. तो सोमैटिक सेल्स में जो है सूत्र युग्मन यानी सिनेप्सिस जो है ये होता है पेयरिंग ऑफ होमोलोगस क्रोमोसोम, जो कि मियोसिस में होता है, लेकिन ये माइटोसिस में जो है एब्सेंट रहता है। नेक्स्ट है, उत्परिवर्तन के संबंध में कैंसर कोशिकाओं के लिए निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही नहीं है? Which of the following statement is not true for cancer cells in relation to mutation. तो म्यूटेशन में जो है म्यूटेशन उत्परिवर्तन टीलोमरेज के उत्पादन को संदमित कर देते हैं, तो ये जो है इसमें सही नहीं है। कैंसर जो है वो होता है बाय इंक्रीज टीलोमरेज एक्टिविटी, संदमित करने से नहीं होता वो, यानी जो है mutation inhibits production of telomeres, तो टीलोमेयर्स के इनहिबिशन से नहीं, उनके इंक्रीज नंबर से जो है एक्टिविटी, उनकी इंक्रीज एक्टिविटी से ये कैंसर होता है, making the cancer cell immortal and not by inhibition. So इसका जो है फर्स्ट ही जो है वो सही नहीं है। प्राक कैंसर जीनों में उत्परिवर्तन कोशिका तंत्र को त्वरित कर देते हैं। Mutation in proto oncogene accelerate the cell cycle, तो ये जो है बिल्कुल सही है, एसेलरेशन होता है सेल साइकिल में, सेल जो है जल्दी जल्दी बढ़ते हैं। म्यूटेशन डिस्ट्रॉय टीलोमरेज इनहिबिटर, उत्परिवर्तन टीलोमरेज संदमक को नष्ट कर देते हैं, ये भी बिल्कुल सही है। तभी जब टीलोमरेज की ज़्यादा एक्टिविटी होगी तभी जो है कैंसरस सेल्स जो हैं वो बनेंगे। उत्परिवर्तन कोशिका नियंत्रण को निष्क्रिय कर देते हैं, जो कोशिका जो है सेल जो है वो इनॉर्मसली इंक्रीज होती है तभी जो है कैंसर होता है। सो Inactivates the cell control, ये भी सही है, पर जो फर्स्ट वाला है वो गलत है। नेक्स्ट है, अधिकतर कवकों में कोशिका भित्ति का एक प्रमुख अवयव कौन सा है? Which one of the major component of cell wall of most fungi. तो फंजाई में जो है मोस्टली जो है वो किसकी बनी होती है? काइटिन की बनी होती है। ये उनका जो है कैरेक्टरिस्टिक फीचर है काइटिन की जो है सेल वॉल फंगस का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मक्का के दाने के बीजपत्र को क्या कहा जाता है? तो cotyledon of maize grain is called. जो कॉटिलेडन है मेज ग्रेन के उनको हम क्या कहते हैं? तो उनको हम कहते हैं स्क्यूटेलम, स्क्यूटेलम कहा जाता है उसको। मेज ग्रेन जो है वो single large shield shape cotyledon होता है जिसे हम स्क्यूटेलम कहते हैं। एक नग्न चट्टान पर एक अग्रगामी जीव के रूप में निम्नलिखित में से कौन सा आएगा? Which of the following would appear as the pioneer organism on bare rocks. तो बेयर रॉक्स पे जो है सबसे पहले लाइकेन्स आते हैं। लाइकेन्स जो है वो आ, क्या होते हैं? पाइनियर्स होते हैं, पाइनियर ऑर्गेनिज्म होते हैं, क्योंकि ये जो क्या करते हैं रोक जो रॉक है उसे कोरोड कर देते हैं एंड सिक्रीटिंग एंजाइम्स, और उसको क्या कर देते हैं सॉइल में कन्वर्ट कर देते हैं पत्थर को। मादाओं में जीएनआरएच पल्स बारंबारता बदलाव का नियंत्रण किसके परिसंचरण स्तरों द्वारा होता है? Changes in GnRH pulse frequency in female is controlled by circulating levels of. तो ये जो है एस्ट्रोजन एंड प्रोजेस्ट्रॉन के, ईस्ट्रोजन एंड प्रोजेस्ट्रॉन, इनकी वजह से जो है ये जीएनआरएच पल्स जो है इनमें नियंत्रण को जो है ये बदलाव का नियंत्रण करते हैं। ये GnRH pulse frequency is controlled by estrogen and progesterone both after puberty. प्रतिआवेशिक प्रतिआवेश टीकों में पूर्व निर्मित प्रतिरक्षी होते हैं, जबकि पोलियो की बूंदों में जिन्हें मुंह द्वारा दिलाया जाता है होते हैं। यानी antivenom injection contain preform antibodies while polio drops that are administered into the body contains. तो इनमें क्या होता है, क्षीण कर दिए गए रोगजनक होते हैं। पोलियो की जो ड्रॉप्स रहती हैं उनमें रहते हैं एटीन्यूटेड पैथोजेंस।
जो ओ ओपीवी है यानी ओरल पोलियो वैक्सीन है वो दो तरह की होती है, ओपीवी सेवन जिसमें लाइव एटीन्यूएटेड वैक्सीन होती है और ओपीवी साल्क जिसमें किल वैक्सीन है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव नेत्र में प्रकाश संवेदी यौगिक बना होता है, photosensitive compound in human eye is made up of. तो ये जो है किससे बना होता है? ऑप्सिन एंड रेटिनल से बना होता है, जिसे हम रोडोप्सिन कहते हैं। प्रकाश संवेदी है ये यौगिक, ये बना होता है ऑप्सिन एंड रेटिनल से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, द्वार कोशिकाओं को घेरने वाली विशिष्ट कृति विशिष्टीकृत बाह्य त्वचा बाह्य त्वचीय कोशिकाओं को क्या कहा जाता है? Specialised epidermal cells surrounding the guard cells are known are known as, तो इनको हम सब्सिडरी सेल्स कहते हैं या फिर सहायक कोशिकाएं कहा जाता है। Subsidiary cells and guard cells दोनों जो है मॉडिफिकेशन है एपिडर्मल सेल्स का, जो कि जबकि गार्ड सेल्स जो है वो उनमें क्लोरोप्लास्ट होता है और सब्सिडरी सेल्स में क्लोरोप्लास्ट नहीं पाया जाता है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित लक्षणों में से कौन सा लक्षण फाइलम आर्थ्रोपोडा में नहीं पाया जाता है? Which of the following feature is not present in phylum Arthropoda? तो आर्थ्रोपोडा में जो है जॉइंटेड अपेंडेजेस रहते हैं, काइटिनियस एक्सोस्केलेटन रहता है, मेटामेरिक सेगमेंटेशन भी रहता है, यानी तो इनमें संधित उपांग, काइटिनियस बाह्य कंकाल, विखंडी खंडी भवन ये सब पाए जाते हैं, लेकिन इनमें पैरापोडिया यानी पार्श्वपद जो है पैरापोडिया नहीं पाया जाता। ये एनिलीडा का कैरेक्टरिस्टिक है, पैरापोडिया या पार्श्वपद। नेक्स्ट है, रुधिर के पीएच में होने वाली कमी के कारण reduction in pH of blood will, तो ये इसके कारण क्या होता है कि ऑक्सीजन के साथ हीमोग्लोबिन की बंधुता जो है वो घट जाएगी। तो decrease in the affinity of haemoglobin with oxygen, जो पीएच अगर कम हो जाए तो ऑक्सीजन की पी जो है एचबी के साथ यानी हीमोग्लोबिन के साथ जो बॉन्डिंग है, एफिनिटी है, वो डिक्रीज हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन से विशिष्ट लक्षण हमेशा ही जंतुओं के अनुरूपी वर्ग में पाए जाते हैं? यानी यहाँ जो है पूछा है कि which of the following characteristic feature always holds true for the corresponding group of animals. तो सबसे पहला दे रखा है हमें तीन कक्ष वाला हृदय जिसमें अपूर्णतः बंटा हुआ एक निलय होता है और रेप्टिलिया, तो ये जो है इसके लिए गलत है।
क्योंकि रेप्टिलिया में क्रोकोडिलिया एक वर्ग है, ऑर्डर है, जिसमें जो है फोर चैम्बर्ड हार्ट होता है, तो ये हमेशा इनके लिए ट्रू नहीं है, तो ये गलत हो जाएगा। उपास्थि अंतः कंकाल कॉन्ड्री कॉन्ड्रिक्थीज, जो कॉन्ड्रिक्थीज हैं या कार्टिलेजिनस फिशेज है वो हमेशा जो है कार्टिलेजिनस एंडोस्केलेटन शो करेंगे विदाउट एक्सेप्शन, यानी इनमें कोई एक्सेप्शन नहीं है। तो उपास्थि अंतः कंकाल जो है ये बिल्कुल सही है। हमें पूछा है कि हमेशा जो है ट्रू होगा, तो ये ऑलवेज ट्रू है फॉर जो है कॉन्ड्रिक्थीज फिशेज के लिए, तो सही आंसर इसमें सेकंड हो जाएगा। सजीव प्रजनक मैमेलिया, तो मैमेलियाज में मैमल्स जो हैं उनमें भी एक्सेप्शन होता है। जो प्रोटोथीरिया ग्रुप है वो ओवी पैरिटी शो करता है, बाकी जो मेटाथीरियंस एंड यूथीरियंस जो हैं वो वीवी पैरिटी शो करते हैं, तो ये भी हमेशा इसके लिए ट्रू नहीं है। ऊपर ऊपरी और निचले जबड़े वाला मुख का पाया जाना कॉर्डेटा, तो कॉर्डेटा के लिए भी ये ऑलवेज ट्रू नहीं है, क्योंकि कॉर्डेटाज में भी जो है गनेथोस्टोमेटा और अगनेथा मतलब विदाउट जॉ, बिना जबड़ों के भी जो है पाए जाते हैं, तो ये इसमें जो है ट्रू हो जाएगा सेकंड। नेक्स्ट है कॉलम वन और कॉलम टू को हमें मिलाना है, मैच करना है कॉलम फर्स्ट को कॉलम सेकंड से। सो फर्स्ट जो है वो है प्रभाविता। प्रभाविता होता है विषम युग्मजी जीव में केवल एक ही एलील स्वयं को अभा जो है अभिव्यक्त करता है, ये है डोमिनेंस। तो ए का जो है वो हो जाएगा second. In heterozygous organism only one allele express itself, ठीक है। फिर है सहप्रभाविता। सहप्रभाविता वो होगी जिसमें विषम युग्मजी जीव में दोनों ही एलील स्वयं को पूरी तरह अभिव्यक्त करते हों, तो वो हो जाएगा कोडोमिनेंस। बहुप्रभाविता, बहुप्रभाविता होता है एकल जीन अनेक लक्षणों को प्रभावित करता है, ये होता है बहुप्रभाविता, यानी जो है pleiotropy, a single gene influences many characters. और फिर है बहुजीनी वंशागति, प्लियोजेनिक इनहेरिटेंस जो है वो हो जाएगा many genes govern single single characters, यानी अनेक जीन एक एकल लक्षण का नियंत्रण करते हैं। तो ए का जो है uh, वो जो है वो हो जाएगा सेकंड और बी का हो जाएगा थर्ड। तो देख लेते हैं कौन से में जो है ये ऑप्शन मैच कर रहे हैं। सी का है फोर्थ और डी का है फर्स्ट। सो ए का है सेकंड, बी का है थर्ड, तो थर्ड ऑप्शन जो है वो करेक्ट हो जाएगा, सी का फोर्थ एंड डी का फर्स्ट। नेक्स्ट है एक प्रारूपी वसा का अणु किसका बना होता है? टिपिकल फैट मॉलिक्यूल जो है वो किसका बना रहता है? तो ये बनता है एक ग्लिसरॉल मॉलिक्यूल प्लस एक जो है फैटी एसिड मॉलिक्यूल का।
प्लस जो है सॉरी थ्री फैटी एसिड जो है मॉलिक्यूल्स का बना होता है, एक ग्लिसरॉल अणु और तीन वसा अणुओं का, वसा अम्ल अणुओं का, one glycerol and three fatty acid molecules का बना होता है। फैट जो है वो ट्राइग्लिसराइड होता है इनकी वजह से। नेक्स्ट है, पुंकेसर के तंतु का निकस निकटस्थ सिरा किससे जुड़ा होता है? Proximal end of filament of stamen is attach to the, तो जो प्रॉक्सिमल एंड है वो जुड़ा होता है थैलेमस और या फिर पेटल से, पुष्पासन या दल से जुड़ा रहता है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? हमें जो है यहाँ पे रॉन्ग स्टेटमेंट बताना है। Glycine is a sulphur containing amino acid, glycine एक सल्फर युक्त अमीनो एसिड है, तो ये जो है गलत हो जाएगा इसका, क्योंकि ये एक सिंपलेस्ट अमीनो एसिड है जिसमें सल्फर कंटेंट नहीं होता है, तो ये गलत कथन है इसका, सही आंसर यही हो जाएगा। सुक्रोज एक डाइसैकराइड है, सुक्रोज is a disaccharide सही है। सेलुलोज पॉलीसैकेराइड है, ये भी सही है। And uracil is a pyrimidine, ये भी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पादप पत्ती से जल वाष्प रंध्रों के द्वारा बाहर आता है, प्रकाश संश्लेषण के दौरान उसी रंध्र से कार्बन डाइऑक्साइड पादप से विसरित होता है। उपयुक्त कथनों में से एक विकल्प चुनिए, कारणों पर विचार करके एक कथन चुनिए। Water vapour comes out from the plant through the stomatal opening, through the same stomatal opening carbon dioxide diffuses into the plant during photosynthesis. Reason out the above statements using one of the following options. तो ये जो दोनों प्रोसेस हैं ये एक साथ हो सकते हैं, दोनों प्रक्रियाएं एक साथ हो सकती है, क्योंकि जल और सी ओ टू का विसरण जो गुणांक, विसरण गुणांक जो डिफ्यूजन कोफिशिएंट है वो डिफरेंट होता है। दोनों प्रक्रियाएं एक साथ हो सकती है क्योंकि जल और सी ओ टू का विसरण गुणांक जो है भिन्न होता है, यानी डिफ्यूजन कोफिशिएंट जो है वाटर और सी ओ टू का that is different, इसलिए दोनों प्रोसेस जो है वो स्टोमेटा से हो सकते हैं एक साथ। नेक्स्ट है, राइबोसोम का एक संकुल जो आरएनए के एक रज्जुक के साथ जुड़ा होता है क्या कहलाता है? A complex of ribosome attached to single strand of RNA is known as, तो उसे हम पॉलीसोम कहते हैं। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन एक कृषि भूमि पारितंत्र का अभिलक्षण है? Which one of the following is a characteristic feature of cropland ecosystem? तो क्रॉपलैंड इकोसिस्टम में जो है लीस्ट जेनेटिक डाइवर्सिटी मिलती है हमको, न्यूनतम अनुवांशिकी विविधता देखने को मिलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जंतुओं और पादपों की विलुप्त विलुप्ति का निम्नलिखित में से कौन सा एक सबसे मुख्य कारण है? Which of the following is the most important cause of animal and plant being driven to extinction?
तो उनका जो विलुप्त होने का कारण है सबसे ज़्यादा वो है उनके आवास की हानि और खंडन, यानी उनका जो हैबिटेट है वो डिस्ट्रॉय हो जाता है, हैबिटेट लॉस एंड फ्रेगमेंटेशन, ये उनके जो है एक्सटिंक्शन यानी उनके जो विलुप्त होने का प्रमुख कारण है। बाकी सब भी हैं जैसे ओवर एक्सप्लॉयटेशन है, एलियन स्पीशीज़ इन्वेजन है यानी विदेशी जाति की चढ़ाई, अति दोहन, सह समाप्ति, ये सब भी हैं। लेकिन जो मोस्ट इंपॉर्टेंट कॉज है वो है उनकी हैबिटेट का जो है लॉस होना, उनका जो आवास है उसकी हानि और खंडन जो है इनमें सबसे इम्पोर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरित लवक में प्रोटॉन प्रोटॉन की अधिकतम संख्या कहाँ पाई जाती है? क्लोरोप्लास्ट में हाईएस्ट नंबर ऑफ प्रोटॉन कहाँ पाए जाते हैं? तो ये पाए जाएंगे ल्यूमेन ऑफ थैलाकॉइड, थैलाकॉइड की अवकाशिका में। नेक्स्ट है, डीएनए की डीएनए अंगुली छापी की किसी भी तकनीक के लिए निम्नलिखित में से किस एक की आवश्यकता नहीं होती है? डीएनए फिंगर प्रिंटिंग में जो है which technique is not required for any technique of DNA finger printing available at present. तो इसमें लिए जो हमें जिंक फिंगर एनालिसिस की कोई ज़रूरत नहीं होती है। हम डीएनए और डीएनए संकरण यानी डीएनए डीएनए हाइब्रिडाइजेशन जो है उसकी ज़रूरत रहेगी, पॉलीमरेज चेन रिएक्शन जो है पीसीआर की भी ज़रूरत रहेगी और रेस्ट्रिक्शन एंजाइम्स की भी ज़रूरत रहेगी, लेकिन जिंक अंगुली विश्लेषण जो है जिंक फिंगर एनालिसिस उसकी कोई आवश्यकता नहीं होती है। वे आदिम प्राक केंद्रिक प्राणी जो रोम थी रोमनथी जंतुओं के गोबर से बायोगैस उत्पादन के लिए उत्तरदायी होते हैं, किसके अंतर्गत आते हैं? The primitive prokaryotes responsible for the production of biogas from the dung of ruminant animals, तो वो होते हैं मिथेनोजेंस। मिथेनोजनक जो होते हैं वो मीथेन का उत्पादन करते हैं और मीथेन जो है बायोगैस का एक जो है मेन कंपोनेंट है। तो बायोगैस उत्पादन के लिए मिथेनोजनकों को जो है वो रिक्वायर्ड रहते हैं, उत्तरदायी। निम्नलिखित में से कौन सा लक्षण पेरीप्लेनेटा अमेरिकाना में नहीं पाया जाता है? यानी जो कौन सा फीचर जो है वो पेरीप्लेनेटा अमेरिका में नहीं पाया जाता है? पेरीप्लेनेटा अमेरिका जो है वो उसमें भ्रूणी परिवर्धन के दौरान अनिर्धारित और अरीय विदलन ये नहीं पाया जाता है। उनमें क्या होता है, एक तो इनडिटर्मिनेट and spiral cleavage रहता है। So indeterminate and radical cleavage नहीं होता है, और ये नहीं होता, स्पाइरल जो है क्लीवेज पाया जाता है ड्यूरिंग एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट। नेक्स्ट है मृदा संरचना और उर्वरकता में सुधार लाने के लिए फसलों को फलीदार पौधों, लेग्यूम्स या घास चरगाह के साथ बदलकर लगाने को क्या कहा जाता है? A system of rotating crops with legumes और grass pasture to improve soil structure and fertility is called. तो इसे जो है हम कहते हैं ले फार्मिंग, ले खेती। नेक्स्ट है नीचे दी गई तालिका में गलत मिलाई गई मदों को चुनिए। वह हमें यहाँ पर जो है सूक्ष्मजीवी, उनका उत्पाद और उनका जो है अनुप्रयोग यानी उनकी एप्लीकेशन हमें दे रखी है। तो हमें बताना है कि इसमें से जो है गलत कौन सा है। पहला है कोलेस्ट्रीडियम ब्यूटाइलिकम, लाइपेज और तेल के धब्बों को हटाना, तो ये जो है इसका गलत है। तो ये जो है इसलिए गलत है क्योंकि ये लाइपेज नहीं बनाता है, ये इथेनॉल, ब्यूटेनॉल और एसीटोन और आइसोप्रोपेनॉल इनको जो है इनका प्रोडक्शन होता है बाय the Clostridium butylicum, तो ये इसमें गलत है। ट्राइकोडर्मा पॉलीस्पोरम, साइक्लोस्पोरिन ए प्रतिरक्षा संदमक औषधि, ये सही है इसका। मोनेस्का परप्यूरिस स्टेंटिस, ये इसका प्रोडक्शन और रुधिर कोलेस्ट्रॉल को कम करना, ये भी सही है। और स्ट्रेप्टोकोकस स्ट्रेप्टोकाइनेज बनाता है, रुधिर वाहिन वाहिकाओं में थक्के को हटाना, ये इसका कार्य है। नेक्स्ट है स्तनधारियों में कौन सी रुधिर वाहिका सामान्यतः सबसे अधिक यूरिया वहन करती है? मैमल्स में which blood vessel normally carry largest amount of urea? तो ये होती है यकृत शिरा यानी हिपैटिक वेन जो है उसमें सबसे ज़्यादा जो है यूरिया रहता है। यूरिया या फिर ऑर्निथिन साइकिल जो है वो लिवर में होती है। सो जो वेन्स जो कि लिवर से जाती हैं बाहर की तरफ, तो उनमें सबसे ज़्यादा मैक्सिमम अमाउंट रहता है यूरिया का, और वो होती है हिपैटिक वेन।
सही कथन चुनिए। हीमोफीलिया लिंग सहलग्न अप्रभावी रो, रोग है, तो ये जो है बिल्कुल सही है कि haemophilia is sex linked recessive disease, A इसका ट्रू है। डाउन सिंड्रोम असगुणिता के आधार के कारण होता है। Down syndrome is due to aneuploidy, ये भी सही है। फेनिल फेनिल कीटोन कीटोन में या फिनाइल कीटोन्यूरिया जो है एक अलिंग सूत्री अप्रभावी जीन विकार है। Phenylketonuria is an autosomal recessive gene disorder, ये भी बिल्कुल सही है। दात्र कोशिका रक्त अल्प अल्पता एक्स संलग्न अप्रभावी जीन विकार है। Sickle cell anaemia is an X linked recessive gene disorder, तो ये जो है गलत है। सिकल सेल एनीमिया जो है वो ऑटोसोमल को डोमिनेंट डिसऑर्डर है। तो इसमें ए, बी और सी जो है तीनों सही हो जाएंगे। ए, बी और सी तीनों सही हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी संरचना यकृत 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 न्यास की वाहिनी के ग्रहणी में खुलने वाले रंध्र की देखभाल करती है? Which of the following guards the opening of hepatopancreatic duct into the duodenum? तो ये जो स्फिंक्टर ऑफ ओडाई है, ओडाई की अवरोधिनी, ये जो है इसकी देखभाल करती है, वाहिनी के ग्रहणी में खुलने वाले रंध्र की देखभाल करती है स्फिंक्टर ऑफ ओडाई या ओडाई की अवरोधिनी। नेक्स्ट है, सूक्ष्म नलिकाएं संघटक होती हैं, माइक्रोट्यूबुल्स आर कॉन्स्टिट्यूएंट ऑफ, तो ये जो है बनी होती हैं spindle fibre, centriole and cilia की। तरुक तर्कुरूपी रेशों, तारक केंद्रों और पक्षाभों से जो है ये सूक्ष्म नलिकाएं इनकी संगठक होती हैं। नेक्स्ट है, कच्चे नारियल में नारियल पानी क्या है? Coconut water from tender coconut represents, तो ये जो है फ्री न्यूक्लियर एंडोस्पर्म होता है इनका, स्वतंत्र केंद्रकीय भ्रूणपोष। ये इसका जो है एडिबल पार्ट है, यानी खाने योग्य पार्ट है लिक्विड एंडोस्पर्म, जो कि न्यूक्लियर फ्री न्यूक्लियर एंडोस्पर्म को दर्शाता है। त्रिकोष्ठकीय युक्तांडपी जयांक किसके पुष्प में होता है? Tricarpellary syncarpous gynoecium is found in the flower of, ये जो है लिलिएसी का जो फ्लावर रहता है उसमें पाया जाता है ऐसा पुष्प। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन एक तने का रूपांतरण नहीं है? Which of the following is not a stem modification?
तो जो पिक्चर ऑफ नेपेंथीज है, नेपेंथीज का घट जो है वो लीफ का मॉडिफिकेशन होता है, यानी पत्ती का मॉडिफिकेशन है और रूट का जो तना है उसका नहीं है, स्टेम का नहीं है। ओपेंशिया की चपटी संरचना, सिट्रस के कांटे और खीरे के प्रतान, यानी tendrils of cucumber, thorns of citrus and flatten structure of opuntia, ये सारे जो है तने के रूपांतरण है। जबकि नेपेंथीज का जो घट है, पिक्चर ऑफ नेपेंथीज है, that is a leaf modification. Next question है, टेक पॉलीमरेज एंजाइम किसके, किससे प्राप्त किया जाता है? Taq polymerase enzyme is obtain from, तो ये ऑब्टेन होता है थर्मस एक्वेटिकस से, एक्वेटिकस से, थर्मस एक्वेटिकस। नेक्स्ट है, पत्तियों का कार्य करने वाले चपटे हरे अंग के रूप में रूपांतरित तने को क्या कहा जाता है? Stem modified into flat green organs performing the function of leaves are known as, तो उनको हम पर्णाभ स्तंभ कहते हैं, यानी फाइलोक्लैड्स जो है उनको कहा जाता है पर्णाभ स्तंभ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उच्चतर कोश कशेरुकियों में प्रतिरक्षा तंत्र स्व कोशिकाओं और गैर कोशिकाओं में भेद कर सकता है। यदि तंत्र का अनुवांशिकी अपसामान्यता के कारण ये गुण नष्ट हो जाए और वह स्व कोशिकाओं को नष्ट करने लगे तो उसके परिणामस्वरूप क्या होगा? In higher in higher vertebrates the immune system can distinguish self cells and non cells and non self cells. Uh, if this property is lost due to genetic abnormality and it attacks self cells, then it leads to, तो ये जो है होता है जो ऑटो इम्यून डिजीज़ होती हैं, स्वप्रतिरक्षा विकार इससे उत्पन्न हो जाता है। यानी सेल्फ और नॉन सेल्फ रिकग्निशन पावर अगर खो जाए इम्यून सेल्स की तो ये खुद की ही बॉडी को अटैक करती है, खुद की बॉडी के सेल्स जो है उनको ही अटैक करती हैं और इसे जो है हम ऑटो इम्यून डिजीज़ कहते हैं, यानी स्वप्रतिरक्षा विकार कहते हैं। नाम पद्धति कुछ विशेष सार्वजनिक मान्य नियमों द्वारा निर्धारित होती है। निम्नलिखित में से कौन सा एक कथन नाम पद्धति के नियमों के विरुद्ध है? Nomenclature is governed by certain universal rules. तो इसमें से हमें बताना है कि कॉन्ट्रेरी कौन सा है to the rules of nomenclature. पहला है नाम को जब हाथ से लिखते हैं तो रेखांकित किया जाता है, ये बिल्कुल सही है। अगर हाथ से लिखेंगे तो उसे अंडरलाइन जो है किया जाएगा। जैविक नाम को किसी भी भाषा में लिखा जाता है, ये गलत है, उसे किसी भी भाषा में नहीं लिखा जाता है, वो हमेशा जो है लैटिन भाषा में लिखे जाते हैं। जैविक नाम में पहला शब्द वंश और दूसरा शब्द जाति पद को प्रदर्शित करता है, ये भी बिल्कुल सही है। फर्स्ट वर्ड जो है बायोलॉजिकल नेम का वो रिप्रेजेंट करता है जीनस एंड then second जो है वो स्पेसिफिक एपिथेट को। नामों को लैटिन भाषा में तिरछे अक्षरों में लिखा जाता है, ये बिल्कुल सही है, लैटिन में और इटैलिक्स में जो है उनको लिखा जाता है। तो जो सही नहीं है वो है सेकंड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्रायोफाइट और टेरिडोफाइट में नर युग्मक के अधिगम के लिए किसकी आवश्यकता होती है? ब्रायोफाइट्स और टेरिडोफाइट्स में आ, मेल गैमीट्स के ट्रांसपोर्ट के लिए क्या रिक्वायर्ड रहता है? तो वो ब्रायोफाइट्स जो है वो उनके लिए जल या वाटर जो है उनकी रिक्वायरमेंट रहेगी। अल्पवेधन के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? In context of amniocentesis which of the following statement is incorrect. यहाँ हमें इनकरेक्ट स्टेटमेंट बताना है। इसे खंड तालु क्लेफ्ट पैलेट का पता लगाने के लिए प्रयुक्त किया जाता है, यानी it can be use to for the detection of cleft palate. तो ये जो है गलत है, इसके लिए नहीं किया जाता है। ये एक स्ट्रक्चरल डिफेक्ट होता है, क्लेफ्ट पैलेट या खंड तालु जो है वो स्ट्रक्चरल डिफेक्ट है और ये जो है एमिनोसिंथेसिस से जो है डिटरमाइन नहीं किया जा सकता है, उसके लिए ये प्रयोग नहीं होता है। यह आमतौर पर तब किया जाता है जब स्त्री चौदह से सोलह सप्ताह के बीच का जो है गर्भ होता है, ये बिल्कुल सही है। इसे प्रसव पूर्व लिंग निर्धारण के लिए प्रयोग किया जाता है, ये भी सही है, इसलिए जो है एमिनोसिंथेसिस इलीगल है। इसे डाउन सिंड्रोम का पता लगाने के लिए प्रयोग किया जाता है, ये भी जो है सही है क्योंकि ये एक जेनेटिक डिजीज़ है, सो इसे हम पता लगा सकते हैं। नेक्स्ट है, अमाशय में जठर रस का स्राव होता है। गैस्ट्रिक जो एसिड है वो सिक्रीट होती है किससे? तो पैराइटल सेल्स जो हैं, भित्ति कोशिकाओं, इनसे जो है एच सी एल सिक्रीट होता है, इन्हें हम ऑक्सेंटिक सेल्स भी कहते हैं। एच सी एल का सिक्रीशन करती हैं ये। तर्कुरूपी तंतु लगते हैं, spindle fibres attach on to, तो स्पिंडल फाइबर्स जो है वो अटैच होते हैं काइनेटोकोर ऑफ क्रोमोसोम से, यानी गुणसूत्र के काइनेटोकोर पर।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का राष्ट्रीय जलीय प्राणी कौन सा है? तो ये जो है जो गंगा की डॉल्फिन है, नदी की डॉल्फिन जो है, जो कि गंगा में पाई जाती है, रिवर डॉल्फिन, ये जलीय प्राणी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कोशिकांग केवल एकल कला से घिरा होता है? तो एकल कला से जो है वो लयन लयन का या लाइसोसोम जो है वो सिंगल मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेल है। बाकी केंद्रक, सूत्रकणिका, माइटोकॉन्ड्रिया और क्लोरोप्लास्ट ये डबल मेम्ब्रेन बाउंडेड है, यानी इनमें दो लेयर्स पाई जाती हैं। इसके अलावा जो गोल्जी एपरेटस है और एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है वो भी सिंगल मेम्ब्रेन बाउंडेड ऑर्गेनेल्स होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव इंसुलिन के दो पॉलीपेप्टाइड्स आपस में किसके द्वारा संयोजित होते हैं? The two polypeptides of human insulin are linked together by. तो ये जो है पॉलीपेप्टाइड्स जुड़े रहते हैं डाइसल्फाइड सेतु से, यानी डाइसल्फाइड ब्रिजेस से जो है ये जुड़े रहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन वायरॉइड के विषय में असत्य है, गलत है? तो हमें बताना है कि कौन सा स्टेटमेंट जो है वायरॉइड्स के लिए रॉन्ग है। उनका आरएनए उच्च आणविक भार वाला होता है, तो ये जो है गलत है, क्योंकि उनका जो आरएनए है वो निम्न आणविक भार वाला होता है, उच्च नहीं, निम्न आणविक भार वाला होता है, लो मॉलिक्यूलर वेट का होता है। उनमें प्रोटीन आवरण का अभाव होता है, बिल्कुल सही। विषाणु से अपेक्षाकृत छोटे होते हैं और ये संक्रमण करते हैं, ये सारे सही हैं, लेकिन जो उच्च है वो नहीं होगा, निम्न आणविक भार वाले होते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में हम और क्वेश्चंस करेंगे, तब तक अच्छे से पढ़ाई कीजिए। All the best, thank you.